Hello everyone, welcome to Nimisha smart cooking. आज मैं लेके आई हूँ Aloo Tikki Burger की वीडियो लेके आई हूँ। घर पे ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, आप सभी को पसंद आने वाला है और झटपट बनने वाली रेसिपी, सारी चीज़ें आपको आपको घर पे मिल जाएगी। तो चलिए, सबसे पहले तो मैंने पैन में ऑयल डाल दिया था और उसके बाद में एक टेबल स्पून बटर भी ऐड कर लिया है। दोनों चीज़ें अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद में हमें इसके अंदर एक इंच जितना मैंने अदरक को ग्रेट करके ऐड कर लिया है। तीन से चार हरी मिर्ची को मैंने चॉप करके ऐड कर लिया है। अब इसके अंदर मसाला ऐड कर लेते हैं। वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड कर लेंगे, एक टीस्पून हमें लाल मिर्ची पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर ऐड कर लेंगे और एक टीस्पून हमें आमचूर पाउडर ऐड कर लेंगे, एक टीस्पून भुना हुआ जीरा पाउडर ऐड कर लेंगे, एक टीस्पून गरम मसाला ऐड कर लेंगे, एक टीस्पून हमें ब्लैक पेपर ऐड कर लेंगे और उसके बाद में स्वाद अनुसार नमक भी ऐड कर लेंगे। इन सारी चीज़ को हमें अच्छे से सौते कर लें, लो फ्लेम पे कर लीजिएगा ताकि हमारे मसाला जले नहीं। अब इसके अंदर हमें आलू को बॉईल करके मैंने इस तरह से मैश करके रखा है। चार से पाँच आलू ले लीजिएगा, उसे मैश करके ठंडा हो जाए उसके बाद में इस तरह से ग्रेटर में ग्रेट करके रख लीजिएगा ताकि कोई ताकि कोई लम्स ना रह जाए। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो एकदम प्रॉपर अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। तब देख सकते हैं अभी अच्छे से हो चुका है। अभी गैस का फ्लेम हम ऑफ़ कर लेंगे। अब इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। अब इसका टेस्ट देख लीजिएगा, स्वाद अनुसार नमक है कि नहीं चेक कर लीजिएगा। अगर नहीं है तो आप थोड़ा सा और ऐड कर सकते हैं इसके अंदर। अब इसके अंदर बारीक चॉप किया हुआ हरा धनिया ऐड कर लेंगे, एक नींबू का रस ऐड कर लेंगे। इन सारी चीज़ को मिक्स करके हमें इसे ठंडा होने देंगे। इसे एकदम ठंडा हो जाए उसके बाद में हम इसे सेट होने के लिए थोड़ी देर फ्रिज में रख लेंगे। एक कोई आधा पौने घंटे के लिए रखेंगे। अगर आपको नहीं रखना है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप तुरंत ही इसे बना सकते हैं। तो चलिए जब तक तब तक थोड़ी सी और चीज़ें कर लेते हैं। तो मैंने पौवा ले लिया है, जो हम बटे का पौवा के लिए यूज़ करते हैं। वो पौवा के मैंने धो के चार से पाँच मिनट के लिए इस तरह से सोख करके रख लिया था, यानी धो के थोड़ी देर के लिए रख लेना है रेस्ट करने के लिए। उसके बाद में हम इसको इसके अंदर ऐड कर लेंगे और इसे भी मिक्स कर लेंगे। अब इस तरह से कोई एक फॉइल ले लीजिएगा, आपके पास कोई भी है तो वो भी लिस्ट चलेगा। कोई अगर आप नहीं रखना चाहते तो कोई प्रॉब्लम नहीं, तुरंत ही आप बना सकते हो उसका। तो मैं इसे थोड़ी देर के सेट होने के लिए फ्रिज में रख लूँगी। यही कोई आधे घंटे के लिए मैं रखने वाली हूँ उसको सेट होने के लिए। उसके बाद में क्या हमें सारे पेटीस एक जैसे शेप में मिलेंगे, इसलिए हम इस तरह से करते हैं। तो इसे अच्छे से प्रॉपर शेप इस तरह दे दीजिएगा पहले से, ताकि आपको एकदम से आसान से आसानी से कट करने का ही रहेगा। तो मैंने आधे घंटे के लिए मैंने रख लिया था। अब इसे हम निकाल के इसके जिससे यानी कि जो बर्गर का बर्गर का जो बन होता है तो पेटी हमारा उससे थोड़ा छोटा होना चाहिए, क्योंकि हम इसको ऊपर कोट भी करेंगे तो फिर और भी इसका साइज़ बड़ा हो जाएगा। इसलिए आप ध्यान से देख के और फिर आप एक बार इस तरह से कट करके एक बार चेक कर लीजिएगा बर्गर बन के ऊपर रखे, ताकि एकदम उसके अंदर छोटा यानी कि आ रहा है कि नहीं, तो उस तरह से आपको चेक करके बाद में इसका करना है। आप देख सकते हैं कितने आराम से ये कट हो रहा है और इसे एकदम से चपटा कर लेंगे। इस तरह से मेरा चार पेटीस रेडी हो गए थे और एक छोटा सा एक छोटू सा पेटीस भी रेडी हो चुका था। तो चलिए हम एक साइड में मैदा ले लिया है और फिर एक बाउल में मैंने तीन टेबल स्पून मैदा और तीन टेबल स्पून मैंने कॉर्नफ्लोर ले लिया है और मैंने ब्रेड क्रम्स ले लिया है। तो इन सारी चीज़ को हम और इसके अंदर हमें नमक भी ऐड कर लेंगे, थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर ऐड कर लेंगे और बैटर रेडी कर लेंगे। थोड़ा पानी डाल के थोड़ा मीडियम थिक बैटर रेडी कर लीजिएगा। तो इसे हमें बैटर में डिप करने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं अभी अच्छे से हो चुका है। एक साइड में मैंने तेल भी गर्म करने रख लिया था। तो सबसे पहले तो हम मैदे में कोट करेंगे ताकि जो हमने बैटर रेडी किया है ना तो वो आराम से इसके ऊपर चिपक जाए इसके लिए। तो इस तरह से दोनों साइड से कर लेंगे और उसके ब्रेड क्रम्ब से ऊपर हम उसे अच्छे से लगा लेंगे इसको। और उसके बाद में तेल में मीडियम फ्लेम पे रख के इसे फ्राई कर लीजिएगा जब तक ये गोल्डन ब्राउन कलर ना हो जाए और ऊपर से बाहर से एकदम क्रिस्पी ना लग लेने लगे, तब तक हमें आपके, आपको फ्राई कर लेना है। तो इस तरह से ध्यान से केयरफुली ऐड कीजिएगा। तो आप देख सकते हैं इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे करके गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे फ्राई करके निकाल लेंगे। है ना, कितना आसान टिक्कियाँ बनाना और कितना एकदम परफेक्ट बना है। तो गरम गरम होगा तभी आप इसके ऊपर चीज़ स्लाइस रख लीजिएगा ताकि एकदम मेल्ट हो जाए वो। अब एक बाउल में मैंने मेयोनीज़ ले लिया है। अब इसके अंदर हमें टोमेटो केचप एक से दो टेबल स्पून ऐड कर लेंगे। इन दोनों चीज़ को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और उसके बाद में हम इसे बर्गर बन के ऊपर लगा लेंगे। फ्रेंड्स, आपको मेरे रेसिपीज़ कैसे लग रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताते रहिएगा। अगर अच्छे लग रहे हैं तो फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर करना। और जो भी नए फ्रेंड्स जुड़े हैं अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब के सपोर्ट कीजिएगा। बाजू में जो बेल आइकन है उसे क्लिक करना ना भूलिएगा, उसमें और वाला ऑप्शन क्लिक करना तो ये मेरे नई नई वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहेगी। तो एक तवे पे मैंने थोड़ा सा बटर लगा लिया था और बन को मैंने हल्के से टोस्ट कर लिया है, टोस्ट कर लिया है इस तरह से। बहुत ज़्यादा आपको करना नहीं है, बस अंदर की साइड में थोड़ा सा अच्छे से हो जाए तो उतना ही करेंगे हम। अब इसके ऊपर हमने जो मेयोनीज रेडी करके रखा था ना हमने, तो उसे इस तरह से स्प्रेड कर लेंगे अच्छे से। और जो हमने पैटीज रेडी करके रखा था उसे भी रख लेंगे और एक टमाटो स्लाइस रख लेंगे और एक ऑनियन का स्लाइस भी रख लेंगे। और ऊपर से जो हमने मेयोनीज लगा, जो एक साइड हमने मेयोनीज लगा के रखा था तो उसे भी इसके ऊपर रख लेंगे। तो घर घर पे ज़रूर ट्राई करके उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आप सभी को अच्छी लगी। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलते हैं। Bye friends.